गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं राकेश कुमार यादव। मैं आज आपके लिए मैथ के कुछ क्वेश्चन लेकर आया हूँ जो railway और ssc एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। देखिए पहला क्वेश्चन, यदि किसी गोले की त्रिज्या तीन गुनी की जाती है तो इसके पृष्ठीय क्षेत्र में होने वाली वृद्धि ज्ञात कीजिए। तो मूल गोले की त्रिज्या अपन आर मान लेते हैं, मूल गोले की त्रिज्या आर और नई त्रिज्या, नई त्रिज्या, नई त्रिज्या हो जाएगी थ्री आर। तो मूल गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल, मूल गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल हो जाएगा फोर पाई आर स्क्वायर और नए गोले का हो जाएगा फोर पाई कोष्टक आर का कोष्टक थ्री आर का स्क्वायर, कोष्टक थ्री आर का स्क्वायर। तो नए गोले की हो जाएगी तीन तिया नौ, नौ चौक छत्तीस पाई आर स्क्वायर, छत्तीस पाई आर स्क्वायर। तो कितने की वृद्धि हो गई, छत्तीस pi R square minus four pi R square बटा फोर पाई आर स्क्वायर। तो ये हो जाएगा कितना, छत्तीस पाई आर स्क्वायर बटा four pi R square into सौ। तो ये चला जाएगा आठ से आठ सौ प्रतिशत। आगे देखें स्टूडेंट्स दूसरा क्वेश्चन, छत्तीस पुरुष किसी कार्य को पच्चीस दिन में कर सकते हैं। छत्तीस मैन किसी कार्य को M one into D one, M one into D one बटा M two into D two. तो छत्तीस मैन, थर्टी सिक्स मैन एक कार्य को पच्चीस दिन में पूरा कर सकते हैं। तो कितने एम टू, एम टू की जगह पर मान लेते हैं अक्स, अक्स आदमी उसको कितने, अक्स आदमी बीस दिन में पूरा करने के लिए कितने, तो अक्स बराबर छत्तीस इंटू पच्चीस बटा बीस, पाँच चौका बीस और पचम पच्चीस, पाँच से इसे चार से नौ बार, चार से नौ बार, नौ पंजे पैंतालीस, पैंतालीस आदमी। आगे देखें स्टूडेंट्स तीसरा क्वेश्चन, संख्या जीरो पॉइंट एक तीन के ऊपर बार, एक तीन के ऊपर बार तो पी क्यू के रूप में व्यक्त कीजिए। तो जीरो पॉइंट एक तीन के ऊपर बार का मतलब होता है जीरो पॉइंट एक तीन एक तीन एक तीन। तो इसको अपन लिखते हैं जितने के ऊपर बार है।
तेरह बटा जितने के ऊपर बार है उसका आ जाएगा नाइन, तो नाइन नाइन, तेरह बटा निन्यानवे। आगे देखिए स्टूडेंट्स चौथा क्वेश्चन, ए बी बराबर दो पॉइंट दो अनुपात पाँच, तो ए अनुपात बी बराबर कितना है? दो अनुपात पाँच। बी अनुपात सी कितना है? पाँच अनुपात आठ। तो दोनों बी का अपन ले लेंगे एलसीएम, एलसीएम आ जाएगा पाँच, इधर भी एक, इधर भी एक, तो ये जाएगा दो अनुपात पाँच अनुपात आठ। अब सी और डी, सी और डी, तो सी का कितना है आठ और डी का कितना है ग्यारह, तो दोनों सी का अपन एलसीएम ले लेंगे आठ, ये इधर एक इधर भी एक, तो ये हो जाएगा दो अनुपात पाँच अनुपात आठ अनुपात ग्यारह। इसका मान पूछा अपन को ए अनुपात डी का, ए का मान कितना है दो, अनुपात डी का मान कितना है ग्यारह, दो अनुपात ग्यारह। आगे देखिए स्टूडेंट्स तो पांचवा क्वेश्चन, दस और बीस का तृतीय अनुपाती ज्ञात कीजिए। तो तृतीय अनुपाती दस अनुपात बीस समानुपात बीस अनुपात अक्ष, तो ये हो जाएगा अक्ष बराबर बीस इंटू बीस बटा दस, तो जीरो से जीरो, अक्ष बराबर चालीस। आगे देखिए स्टूडेंट्स छठवां क्वेश्चन, यदि किसी संख्या के आधे के एक तिहाई के एक चौथाई के पांचवें हिस्से के सातवें हिस्से के आठवें हिस्से के नौवें हिस्से का मान बत्तीस के बराबर है तो संख्या, तो अक्ष का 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 मतलब इंटू के आधे एक बटा दो के एक तिहाई एक बटा तीन का एक चौथाई का एक का पांचवा हिस्सा एक बटा पांच का सातवां एक बटा सात का आठवां हिस्सा एक बटा आठ का एक बटा नौ वह हिस्सा बराबर कितने के बराबर है? बत्तीस के बराबर है। तो अक्ष बराबर थर्टी टू इंटू नौ इंटू आठ इंटू सात इंटू पाँच इंटू चार इंटू तीन इंटू दो, तो इन सबको मल्टीप्लाई करने पर आएगा उन्नीस one nine three five three six zero. आगे देखिए स्टूडेंट्स सातवां क्वेश्चन, जब एक संख्या का 30 प्रतिशत दूसरी संख्या में जोड़ा जाता है तो दूसरी संख्या स्वयं के 140 प्रतिशत के बराबर हो जाती है। तो पहली और दूसरी संख्या का अनुपात, तो अपन अगर पहली संख्या पहल पहली संख्या को अपन मान लेते हैं, पहली संख्या को अपन मान लेते हैं एक्स और दूसरी संख्या को अपन मान लेते हैं वाई। तो जब एक संख्या का तीस प्रतिशत दूसरी संख्या में जोड़ा जाता है तो दूसरी संख्या y plus x into तीस प्रतिशत तीस प्रतिशत बराबर y का कितना हो जाएगा? दूसरी संख्या स्वयं के y का 140 प्रतिशत। तो हो जाएगा x into तीस प्रतिशत बराबर x into तीस प्रतिशत बराबर y into चालीस प्रतिशत। X बटा y तो x बटा y का मान हो जाएगा चार बटा तीन। आगे देखिए स्टूडेंट्स, आठवां क्वेश्चन, निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। तो रूट आठ सौ इकतालीस का रूट आठ सौ इकतालीस का मान होता है उनतीस पाँच सौ और छियानवे में अगर उनतीस जोड़ेंगे अपन तो यह आ जाएगा छह सौ पच्चीस, छह सौ पच्चीस होता है पच्चीस का दो सौ प्लस इसमें पच्चीस जोड़ेंगे तो हो जाएगा दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस होता है पंद्रह का। तो दस प्लस पंद्रह जोड़ेंगे तो आ जाएगा पच्चीस, पच्चीस रूट होता है पाँच का। आगे देखें स्टूडेंट्स, नौवा क्वेश्चन, दो धनात्मक संख्याओं का गुणनफल नौ सौ बहत्तर है और उनका भागफल चार बटा तीन है, तो संख्या ज्ञात कीजिए। तो भागफल कितना है? भागफल, भागफल बराबर कितना है? चार बटा तीन। तो ये हो जाएगा चार अक्ष और तीन अक्ष, चार अक्ष और तीन अक्ष, तो ये हो जाएगा चार अक्ष इंटू तीन अक्ष बराबर नौ सौ बहत्तर, चार ती बारह अक्ष स्क्वायर बराबर नौ सौ बहत्तर अक्ष स्क्वायर बराबर नौ बारह अंटे छियानवे और बारह एकम बारह, तो अक्ष बराबर हो जाएगा नौ, अक्ष बराबर नौ, तो संख्या हो जाएगी नौ चौक छत्तीस और नौ ती सत्ताईस, छत्तीस और सत्ताईस। आगे देखें स्टूडेंट्स, दसवां क्वेश्चन, दो समांतर चतुर्भुज समान आधार पर समान रेखाओं के बीच स्थित है, उनके क्षेत्रफलों का अनुपात, उनके क्षेत्रफलों का अनुपात भी एक अनुपात एक होगा। आगे देखें स्टूडेंट्स, ग्यारहवां क्वेश्चन, यदि दस पेनों का विक्रय मूल्य पंद्रह पेनों के क्रय मूल्य के बराबर है तो दस पेन, दस पेनों का विक्रय सेलिंग प्राइस बराबर पंद्रह पेनों का कॉस्ट प्राइस, कॉस्ट प्राइस, तो दस बटा पंद्रह बराबर दस पंद्रह, दस बटा पंद्रह बराबर सीपी बटा एसपी, तो यह जाएगा सीपी बटा एसपी तो प्रॉफिट हो जाएगा पंद्रह माइनस दस बराबर कितने का? पाँच का। तो पाँच बटा कितने पे? दस पे इंटू सौ। ज़ीरो से ज़ीरो, पाँच इंटू दस, पचास प्रतिशत। आगे देखें स्टूडेंट्स, बारहवा क्वेश्चन, यदि चार संख्याओं में से दूसरी पहली से तीन गुनी, दूसरी पहली संख्या, ये दूसरी संख्या, ये तीसरी संख्या और ये चौथी संख्या। चार संख्याओं में में से दूसरी पहली से तीन गुनी, पहली से तीन गुनी मतलब पहली अगर दो है तो ये हो जाएगी छह। तीसरी संख्या दूसरी की चार गुनी, दूसरी की चार गुनी मतलब छह चौका चौबीस। चौथी संख्या तीसरी से पाँच गुनी, तीसरी से पाँच गुनी मतलब एक सौ बीस। अब इनको अपन दो से एक, ये दो से तीन, ये दो से बारह और ये दो से साठ। और चारों संख्याओं का माध्य उन्नीस सौ है। चारों संख्याओं का माध्य कितना है? उन्नीस सौ। तो अक्स प्लस तीन अक्स प्लस बारह अक्स प्लस साठ अक्स बराबर साठ अक्स बटा चार बराबर उन्नीस सौ। तो उन्नीस सौ ये संख्या कितनी हो जाएगी? इधर सेवेंटी सिक्स अक्स बटा चार बराबर उन्नीस सौ। ये हो जाएगी अक्स बराबर सौ, अक्स बराबर सौ। आगे देखें स्टूडेंट्स तेरहवा क्वेश्चन, यदि y का अक्ष प्रतिशत 2000 के बराबर है, y का अक्ष प्रतिशत किसके बराबर है? 2000 के। तो अक्ष बटा y, अक्ष इंटू वाई बटा सौ बराबर दो हजार, दो हजार। अब दूसरा जेड का y प्रतिशत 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 बराबर किसके? चार हजार के। तो जेड और y बटा सौ बराबर चार हजार। तो अक्स वाई बटा जेड वाई, अक्स वाई बटा जेड वाई बराबर दो हजार बटा चार हजार। ये तीन जीरो से तीन जीरो, दो से एक अनुपात दो, एक अनुपात दो। तो y से y चला जाएगा, अक्स और y, अक्स और y का मान कितना हो जाएगा? अक्स और z, वाई से वाई अक्ष और जेड, अक्ष और जेड बराबर एक अनुपात दो, जेड बराबर दो अक्ष, तो जेड का मान पूछा है। आगे देखें स्टूडेंट्स चौदहवां क्वेश्चन, एक लंबवर्तीय बेलन के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल और संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का अनुपात दो अनुपात पांच है, तो बेलन की ऊंचाई तथा त्रिज्या का अनुपात ज्ञात कीजिए। तो वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल ये हो जाएगा वक्र और ये हो जाएगा संपूर्ण। वक्र का कितना है दो और इसका हो जाएगा पांच, तो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है टू पाई आर एच और संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है टू पाई are और कोष्टक आर प्लस एच बराबर कितना हो जाएगा दो अनुपात पाँच, दो अनुपात पाँच, दो से दो, पाई से पाई और आर से आर, तो ये हो जाएगा आर प्लस एच बटा एच बराबर हो जाएगा पाँच बटा दो, पाँच बटा दो। तो आर प्लस आर बटा एच प्लस वन बराबर पाँच बटा दो बराबर पाँच बटा दो। तो हो जाएगा आर बटा एच बराबर आर बटा एच बराबर तीन बटा दो, आर अनुपात एच बराबर आर अनुपात एच बराबर एच बराबर हो जाएगा, अब अभिष्ट अनुपात हो जाएगा दो अनुपात तीन। आगे देखिए स्टूडेंट्स पंद्रहवा क्वेश्चन, सौ मीटर लंबी एक रेलगाड़ी चौसठ किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही है। रेलगाड़ी द्वारा उसके विपरीत दिशा में आठ किल-, आठ किलोमीटर घंटे से दौड़ रहे व्यक्ति को पार करने में लिया गया समय विपरीत दिशा में, तो दोनों की चालें जुड़ जाएगी चौसठ प्लस आठ बहत्तर किलोमीटर। तो बहत्तर किलोमीटर को मीटर में बदलने के लिए पाँच बटा अठारह से अठारह से कितनी बार, चार बार, बीस मीटर प्रति सेकंड। तो सौ मीटर को कितने में बीस, ये हो जाएगी पाँच मीटर प्रति सेकंड। आगे देखिए स्टूडेंट सोलहवां क्वेश्चन, चार अंकों को वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जो स्वतंत्र से पूर्णतः विभाजित हो, स्वतंत्र से पूर्णतः विभाजित हो। तो चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या नाइन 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 बटा भाग स्वतंत्र, ये कितनी बार जाएगा, एक बार, कितना बचा बाईस, इधर नौ, ये कितनी बार जाएगा दो बार, दो बार में कितना एक सौ चौवन।
कितना बचा? पाँच पाँच और बाईस बाईस में से पंद्रह चला गया सात और इधर आ गया नौ। कितने बार जाएगा? नौ बार। नौ बार जाएगा कितनी बार? छह सौ तिरानवे। कितना बचेगा? सिक्सटी सिक्स। तो nine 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 minus sixty six तो हो जाएगा two two nine minus sixty six हो जाएगा three three nine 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 three three. आगे देखें स्टूडेंट सत्रहवा क्वेश्चन। वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे 45 और 55 से विभाजित करने पर प्रत्येक मामले में तीन शेष बचता है। तो तीन शेष बचेगा तो 45 और 55 का अपन को निकालना है पहले एलसीएम। तो पाँच का भाग देंगे, पाँच नौ पैंतालीस और पाँच से ग्यारह बार, तो एलसीएम आ जाएगा नौ इंटू ग्यारह इंटू पाँच, ग्यारह पाँच पचपन इंटू नौ, नौ पंजे पैंतालीस का पाँच असल की चार, नौ पंजे पैंतालीस और चार उनचास, चार सौ पिचानवे। इसके अंदर अपन को तीन ऐड करना पड़ेगा, तीन शेष बचे तो हो जाएगा चार सौ अट्ठानवे। आगे देखिए स्टूडेंट्स अठारहवा क्वेश्चन, नौ पॉइंट तीन सात सात माइनस बड़ा कोष्टक तीन प्लस तो नौ पॉइंट तीन सात सात माइनस बड़ा कोष्टक माइनस बड़ा कोष्टक तीन प्लस तीन प्लस अंदर वाला पहले इसको इसे मल्टीप्लाई करेंगे दो पॉइंट तीन को एक पॉइंट जीरो दो से, एक पॉइंट जीरो दो से किसको दो पॉइंट तीन को, तो तीन दूनी छः जीरो तीन, फिर हो जाएगा दो दूनी चार जीरो दो, तो छः चार तीन और दो कितना हो जाएगा दो और तीन, तो दो फिर हो जाएगा इधर ये तीन, ये जीरो पॉइंट पाँच इंटू जीरो पॉइंट पाँच इंटू हो जाएगा तीन पॉइंट एक माइनस दो पॉइंट तीन चार छः, दो पॉइंट तीन चार छः, ये हो जाएगा नौ पॉइंट तीन सात सात माइनस तीन प्लस तीन प्लस इसमें से ये चला जाएगा तो कितना बचेगा, इसमें से ये जाके इसे मल्टीप्लाई करने पर इधर बचेगा जीरो पॉइंट तीन सात सात, नौ पॉइंट तीन सात सात माइनस ये हो जाएगा तीन पॉइंट तीन सात सात, तीन पॉइंट सात सात ही हो जाएगा छः। आगे देखिए स्टूडेंट्स, उन्नीसवा क्वेश्चन, एक स्टीमर धारा की दिशा में चलते हुए दो बंदरगाहों के बीच की दूरी को छह घंटे में तय करता है। कितने घंटे में? छह घंटे में। दूरी बराबर चाल इंटू समय, दूरी बराबर चाल इंटू समय। तो अपन दूरी दूरी निकाल लेते हैं। चाल कितनी है? छह घंटे में। यह चाल के विपरीत, यह चाल, यह यह धारा के विपरीत, यह धारा की विपरीत दिशा में चलते हुए उसको आठ घंटे में तय करता है और धारा की चाल तीन किलोमीटर प्रति घंटा है, तो छह घंटे में करता है। तो छः तीन छः कोष्टक तीन प्लस अक्ष बराबर आठ अक्ष माइनस तीन, तो हो जाएगा छः तीन अठारह प्लस छः अक्ष बराबर आठ अक्ष माइनस चौबीस, दो अक्ष बराबर बयालीस, अक्ष बराबर इक्कीस, अक्ष बराबर इक्कीस, इक्कीस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से। आगे देखें स्टूडेंट्स, बीसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित आरेख में वर्ग को निरूपित करते हैं। एक आरेख, एक आरेख बनाया गया, इसके अंदर एक वर्ग है, ऐसा वर्ग, एक है यहाँ पे त्रिभुज बनाया हुआ ऐसा त्रिभुज, एक है ऐसा, ऐसा बनाया हुआ गोला। तो इसके अंदर व्रत मेहनती लोगों का व्रत मेहनती, मेहनती लोगों का त्रिभुज, शहरी लोगों का त्रिभुज ये शहरी, और त्रिभुज शहरी और वर्ग, वर्ग किसको निरूपित करता है? वर्ग छात्र को, वर्ग छात्र को। तो इसके बीच में सी रखा है, सी कर उस क्षेत्र का पता लगाए जो मेहनती छात्रों को निरूपित करता है, जो शहरी नहीं है। शहरी ये वाला नहीं होना चाहिए और मेहनती और छात्र होने चाहिए, तो ये वाला आएगा बीच में, तो ये वाला है सी। आगे देखें स्टूडेंट इक्कीसवां क्वेश्चन, यदि कोई धनराशि एक निश्चित साधारण ब्याज की दर पर 10 वर्ष में स्वयं की दोगुनी हो जाती है तो साधारण मतलब 100 से कितनी हो रही है? 200। कितने साल में? 10 साल में, 10 वर्ष। कितनी बढ़ रही है? 100। कितने साल में? 10 साल में 10% की दर से। धन्यवाद स्टूडेंट, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें ज़्यादा से ज़्यादा।